वेलकम बैक तो मै चैनल आज हम बनाने वाले हैं खर्वस और खर्वस बनाने का बहुती आसान तरीका एक दम 10 मिनिट में यह रेसिपी बन के रिडी होती है खाने में बहुती रेसी रखती है हमारी जो वहस है उसके कच्छे दूद से आम इसे बनाएंगे जब हमारे वहस आती सबस्ट दोड़ सकते हैं। सबर्सक्राइब सबस्क्राइब टोड़ ससकते bananas और यह दिखे इतना गूल मैंने लिया है और अब यहां इसमें डालके अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है गूल जो है वो अच्छे से मेल्ट होना चाहिए और गूल जल्दी मेल्ट नहीं हो रहा है तो शुगर का भी आप यूज कर सकते हो खर्वस थोड़ा सा पतला आप बनाना चाहते हो तो इसमें दूद आड कर सकते हो तो इसमें मैंने दूद नहीं आड किया है और यह हमारा खर्वस अगदम टाइटनेस में बनेगा और इस तरीके से गूल डालके अच्छे से आपको मिक्स करना है जब तक हमारा गूल मेल्ट ह होता है तो फ्रेंद्स गूल कभी-कभी मेल्ट जल्दी से नहीं होता है तो आप शुगर का भी यूज कर सकते हो शुगर का यूज करना ऐसussa जूगर है और अच्छे से वा 198 कलर भी आता है और गूल डालने से टेस्ट भी बहुत आता है तो यहां मैंने गूल का ही यूज किया है तो इस तरीके से अच्छे तरीके से mix करते जाना है और हमारी यहां बैटी भी ती को विडियो बनाने में और हमारी हसी मजाग चल रही थी गुल को अच्छे से मेल्ट करने के बाद अब हम यहां डालेंगे इलाइची पाउडर और इलाइची पाउडर आपके थोड़ा कम यह ज़्यादा अप्र कर सकते हो तो मैंने इतना सा डाला है चुटकी और यहां मिक्स करना है अच्छे से और कुकर में उन लिए हम जैसे बना सकते हो जबी चुटी आते हैं तो यह म्हाला है जब गुल मेल्ट कर लेक से मैने मिक्स कर लिया है और यह तिक यह गई का हिसली एलो लग रहा है फैंस दूद्द और हम यह शूगर डालेंगे गुल डाला है इसले भी यह यह आया है शुगर के देशा जाने मार्क चैमार्ट कीशेद मार्ण बचई दर्द के माझन मेरे जाने में इसकते हो। थो नौर्मल में इसम outdoor नहीं है। अब हम यहां दो टीन में डालेंगे और यहां कोकर में दो एकी बार बनके रड़ी होते हैं और यह खाने में बहुत ही टेस्थी लगता है और कभी-कभी मिलता है जब हमारी बैस आती है तो प्रेंस इस तरीके से अब हम यहां पूरी दूद को डालेंगे और यह इसका टेक्चर देखिए एकदम कंडेंस मिल्क की तरह आ रहा है प्रेंस में छुट्टी आई हूँ आप सबको तो पता ही है और इसलिए मेरे केकी वीडियो भी नहीं आ रहा है तो आप मेरे से जुड़े रहिएगा और यह दिखिए मैंने इस तरीके से पूरा जो है दूद वो इसमें डाल लिया है तो इसमें मैं ने डाल लिया तो इसमें मैंने डाल लिया और एकी साथ हमारे दो बन के रेडि होते हैं और मैंने थोड़ी सी इलाईशी पाउडर डाली है ऊपर इसका टेक्चर अचा आएगा इस टॉर स्मेल भी बहुत ही अचा आएगा तो इस तरिके से मैंने डाल लिया है और अप एक ही बनना चाते हो तो भी बना सकते हो और मैंने दिये यहां कुक और और इसमें डालने बाले मुपन तो इसमें नहीं है कि तपते अजय प्रकर पूसी कि कर दोने चर्चेंट और पर रेंगा चाहिको तो अश्चाल को से हुआको रहा हुआ तो इस तरीके से में डाला हो साइपी कोई बात नहीं बर हमारा जगरवस रखे रहेगा और जो सेकेंड बर्तने वह भी हम इस तरीके से रख देंगे इसमें यह कुकर हमारा डबल है और सिंगल में भी आप बना सकते हो ताप यहाँ शुकर नहीं है तो आप एक बर्तन पानी इस तरीके से रख देंगे पर यह तो आप नौर्मल बर्तन में बना रहे हैं तो तो इस्तरीके से हमने कुकर रेडि कर दिया है और इससी एगदमे धीमी आज करके रखेंगा तो प्रेंस्स LIVE आज ने जरूरँ सब्सक्राइब踏साऔर तरह पर शड़ के जुआ शचर वसantas बता हैं जिस तहीं के और यह थंडा हो चुका है और यह हमारा कर्वस रेडी है और यहां में कट करके भी दिखाती हूं यह देखिए कितना थिकनेस में बनाया है इसमें हमने दूद आड नहीं किया था आप चाहिए तो दूद आड कर सकते हो इससे क्या होगा सॉफ्ट बनेगा कर्वस जो है और इ यह देखिए हमारा कर्वस बनके रेडी है और चाकू मैंने नहीं लिया था जल्दी से करत नहीं हो रहा था और यह देखिए हमारा कर्वस कितना परफेक्टली बनके रेडी है एकड़म तेस्टी ट्वेंटी मिनिट में बनके रेडी होने वाली कर्वस की रेसिपिए आपक खाएंगे एकदम तेस्टी लगता है और हमारे मराथी में इसे गिनना भी कहा जाता है और यहां दिखे प्लेट में लेया है मैंने आपम यहां खाने के लिए स्टार्ट हो गए और फ्रेंस यह बहुत ही तेस्टी लगते है लाजवाब का रेसिपी है आप जरू ट्राइब कर हम दोनों मजाक मसले में बहुत ही सुन्दर सा खर्वस की रेसिपी बनाई है आज की वीडियो यूसपल लेगी तो लाइक और सबस्क्राइब ठैक्यों पर वाचिंग बाए बाए